इस तरह से आप cash counting machine में पैसे को count कर सकते हैं बिलकुल आसानी से जनकरी है कि आपका यह बेज बनाने के लिए आता है यह बेज के मतलब होता है जैसे आपको दो-तीन लाग आपके पास है गड़ी दो-तीन लाग का आप उन्हें दो-तीन लाग यहां पर डाल लिया और आप चाह करेगा फिर रूख जाएगा इसका मतलब बेज होता है और आप चाहते कंडी भी गिनते जाए और बढ़ते जाए तो आप इदर से डालते जाए इदर आपका खतम होने बाद इदर किता हुआ हो मतलब उसको नहीं बस आप उठाओ फिर भी वह आगे से इसमें क्या होता है इक बार जित्त आपने रखा रखने के बाद अगर उठाएंगे आप यहां जिरो हो जाएगा यह जब दाप देंगा तो जीरो नहीं होगा उसमें क्या होगा आप उठा लेंगे फिर पीचेस बस उसको बस डालते चलो इकलते जाएगा बीजित बढ़ते चला जाएगा तो पैसे चल ले रखता युदध है था जिसका अंधेर होने की इसे चलता हॉम पटकी लगा रहता जो पैसे रहना यह नोड गिनता है किता हुआ यह नहीं गिनता है इस तरफ से उधर रहने चीए और पीट इनका उपर रहने चीए तो इस तरह से ज्यादा बेतर गिनता है तो इस तरह से जाएंगे तो इस तरह रहा है तो इसको रखने तरीका कि आए आपको रखने के लिए आपको बिल्कुल दोनों तरफ से सीधी होनी चीए नोट इस तरह से ब्लब के यह पांस टेका है फ्यूचर का यहां देखाएं और यहां पर देखने मीलेका आपको यहां पर घीरोजिड़ो यह पास्ट though घगा आपको उठाने बाद यहां पर भी रहेगा नतें our यहां know कल लें देखिए आप सहीव नहीं के अ देख पा रहे होंगे फिर एक और लेते हैं है कूझ लिव्द्राठ सबस्ट 12 00.00 का तो इसंतर मौड़ी है तो ठेट एट नर्यूर देखे लें सकता है जा रहा है तो अभिडरे आपको देखियें के अच्छे षनेङ मूड़ी हुई है तो अगर सीधे फिर तो किदर से अब रख सकती है मूड़ी नोट को तरीका यह के मूड़ी उस तरह दाल देता क्या वो सीधा हो जाए कुछ वह कुछ उसमें इस तरह रफना है आपको कि देखता होंगे 12 केश काउंटिंग मशीन के किसी भी प्रॉब्लम के बारे में आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं